Let's start with question number 14. It says without actually calculating the cubes, find the value of each of the following. तो हमें सबके cubes निकालने की ज़रूरत नहीं है और उनको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस हमें करना क्या है, हमें एक आइडेंटिटी यूज़ करनी है जो हमने लास्ट पार्ट में निकाली है। एक तरीके से कह सकते हैं a cube plus b cube plus c cube is equal to three a b c. मतलब अगर आपके पहले तीन नंबर्स क्यूब में हैं तो आप क्या कर सकते हो, उसका सम निकाल सकते हो, टोटल निकाल सकते हो three a into b into c से। बट ये पॉसिबिलिटी जो है वो तभी पॉसिबल है, ये जो आइडेंटिटी है ये तभी पॉसिबल है जब आपके तीनों नंबर्स का सम ज़ीरो बने। देखो जैसे आपके पास यहाँ पे ए क्या है माइनस ट्वेल्व, बी क्या है सेवन, सी क्या है फाइव। तो माइनस ट्वेल्व प्लस सेवन कितना हो गया, minus five, minus five plus five is zero. तो तभी आप ये आइडेंटिटी का यूज़ कर सकते हो, इतना ध्यान रखना, ऐसे नहीं किसी भी केस में यूज़ नहीं हो सकती है। तो अब हमें करना क्या है, फर्स्ट केस की अगर हम बात करें तो उसमें है आपका minus twelve a three into minus twelve हो जाएगा into b which is seven, c कितना है फाइव। तो आप क्या करोगे, थ्री इंटू ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर दोगे, थ्री इंटू ट्वेल्व कितना होता है आपका, it is thirty six, thirty six और थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा minus one two six zero. इसी तरह सेकंड पार्ट भी कर लेते हैं। सेकंड पार्ट में क्या है आपका, सबसे पहले आप चेक करो कि इनका सम ज़ीरो बन रहा है या नहीं। So it is twenty eight plus minus fifteen plus minus thirteen, तो twenty eight minus fifteen is thirteen, thirteen minus thirteen is zero. तो जब सम ज़ीरो आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, that you have to take the product. तो प्रोडक्ट कैसे लोगे, three into twenty eight minus fifteen minus thirteen. So three into twenty eight into fifteen into thirteen. तो सबसे पहले तो आपका माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, आप मल्टीप्लाई कर दो इन तीनों टर्म्स को, आपका आंसर आ जाएगा sixteen thousand three hundred eighty. So yes, this is the answer of question number forty. Let's now move to fifteenth question.